ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रो सादर जैशी कृष्ण हमारे यूट्व चेनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अचारे धर में दिशास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशी फल यह राशी फले नो जन्वरी 2022 रईवार का दिन है पोश महा के शुकलपक्ष की सब्तमीति थी है उत्रा भादरपद नामक नक्षत्र होगा तथा मीन राशी में चंद्रमा बिद्दिमान रहेंगे दिशासुल के अगर हम बात करें तो पश्चिम दिसा में रहेंगे इसलिए पश्चिम दिसा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा अगर किसी कारण वस्चिम दिसा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा अवश्यक हो तो पान खा करके यात्रा आरंब कर सकते हैं राहुकाल जो किशाम को साड़े चार बजे से शुरू होकर के छे बजे तक रहेगा राहुकाल के दोरान कोई भी शुबिया मांगली कारिक्रम आपको संपन्न नहीं करना चाहिए हालाकि राहुकाल का निर्णे आप अपने ख्रेत्र के पंचांग अत्वा केलेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई छेत्रों में माना जाता है और कई छेत्रों में नहीं भी माना जाता है। इनको धन लाप के अलावा कुछ पारिवारिक रूप से भी शुब और मांगलिक सूचना या समाचार प्राप्त होने वाला है। तो अब हम आपको मेंस से ले करके मीन सभी बारा राशी वालों का देनिक राशी पर पताने जा रहे हैं। हमारे इस ग्यानवर्दक वीडियो को अंते तक जरू देखिएगा और अधेक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेसरा सिही। पिछले कुछ समय से किसी के साथ चल रहे हैं खराप संबंदों में सुधार आएगा। घर की सुक्स्विधाओं संबंदी कारियों में आपका विशेष योगदान रहेगा। इस समय आर्थिक स्थिती उचित बनी रहेगी। भविश्य शंबंदी निवेश के लिए समय और दिन उत्तम है। संतान से संबंदित कुस कारियों में आपका धन खर्च होगा। खर्च की अधिक्टा हो सकती है। अपनी भावकता जैसे स्वभाव पर नियंत्र रखे। अन्यता कुछ लोग आपका गलत फाइदा उठा सकते हैं। दो पहर के पश्चाट ग्रहस्तितियां कुछ विप्रित होगी। तथा मन में कुछ नकारत्म विचार भी आएंगे। जो आपको परिशान करेंगे। इस समय अपने व्यवसाय में सिर्फ वर्तमान गतिविद्यों पर आपको ध्यान देना चाहिए। महनत और लगन से कारी किया गया तो आपको निश्चय ही लाप्रसिद्ध होगा। और उपाय के रूप में चट के ऊपर पक्षियों को दाने डालना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक छे होगा, भागिशाली रंग आपका हरा होगा। अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की। इस समय कुछ धार्मिक, सामाजिक था, अन्य, कारियों के प्रती आपका विशेश योगदान रहेगा। आपको एक नई पहजान प्राप्त होगी। किसी पारिवारिक मुद्दे में भी आपकी विशेश उपस्तिती रहेगी। इस समय परिस्टियों में सकारात्मक परिवर्तन देखने को मिलेगा। समय का सदुपयोग आपको करना चाहिए। ध्यान रखे कि किसी नजदी की रिस्तिदार की वज़े से धन हानी संभाव होगी। लेन देन करते समय लापरवाही बिलकुल न करे। घर के बुजुर्गों के स्वास्त का विशेज ध्यान रखे या समय किसी भी यात्रा करने के लिए उचित नहीं है। करक्षत्र में आई के साधनों में ब्रद्धी होगी। इसके सांथी खर्च भी आपके बढ़ सकते हैं। अब हम बात करते हैं मितुन राशी की। आपका अधिक्तम समय अपने व्यक्तितों को और अधिक बहतर बनाने में व्यतित होगा। विद्यार्त्यों को विध्या या सिख्षा के अनुरूप कोई न कोई नोकरी मिलने से उनकी चिंटायें दूर हो जाएगी। धार मकार्म तथा अध्यात में गती विदियों में आपकी रूची बढ़ेगी इस समय धन के लेंदन संबंदी कोई नुकसान होने की स्थितियां बन रही है जिसकी वजह से स्वभाव में चिर्चड़ा पन रहेगा आपकी अधिकार पूर्ण वानी दूसरों को नाराज कर सक बेहतर होगा कि वर्तमान परिसितियों पर ध्यान दे नुक्रिपेशा वेक्तियों को काम की अधिक्ता की वजह से और टाइम भी करना पड़ेगा उपाई के रूप में शंकर भगवान के मंदिर में चावल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भाग परिद्धारी होगी समय अच्छे से व्यतित होगा सभी सदस्यों के बीच हास परिहास तथा मनुरंजन भरा वातावरन रहेगा परिवार तथा व्यवसाय के बीच बहतर तालमेल बना कर रखेंगे व्यस्तता के बावजूद सभी कार्य सहज तरीके से पूरे हो जाएंगे परन्तु अपने विरोधियों की गटी विधियों को नजर अंदाज न करे आप किसी शड्यंत्र या गलत फिमी के शिकार भी हो सकते हैं किसी रिस्तदार या मित्र से कुछ कहा सुनी हो सकती है मन आपका व्यतित हो सकता है उपाय के रूप में भोजन के बाद मीथी वस्तु खाना आपके लिए शुफल्दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपका आसमानी होगा अब हम बात करते हैं सिंग राजी की आपका प्रभाव साली तथा महत्वपूर्ण लोगों के बीच में कुछ समय व्यतित करना आपके आत्मबल्व कारिक्षमता में और अधिक व्रद्दी करेगा आपकी वाणी दूसरों के ऊपर एक छाप छोड़ेगी समाजी क्षत्र में आपके संपर्क का दाइरा बढ़ेगा कभी कभी ऐसा प्रतीत होगा कि भाग्या आपका सांत नहीं दे रहा है जिसकी वज़े से आपके आत्मश्वास में कुछ कमी आ सकती है परन्तु मनन करे कि आपको मैसूस होगा कि यह सिर्फ आपका वहम है लाभ के सुरोत कुछ कम रहेंगे मशीनरी खनपान से संबंदित व्यवसाय में बहतर आपको फाइदा होने का योग बन रहा है उपाई के रूप में घर के मंदिर में पीला फूल चड़ाना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं कन्याराशी की आपके उत्तम व्यक्तित तथा प्रभाव साली वानी के प्रभाव से सामाजिक और पारिवारिक शेत्र में आपका रुत्बा बढ़ेगा आपका सम्मान बढ़ेगा आपके कुछ महत्युपूर्ण लोगों से संपर्क घनिष्ट होंगे दोस्तों तथा रिस्तेदारों के साथ मेल मिलाब से खुशी आपको महसूस होगी अपने आपको तरों ताजा आप महसूस करेंगे कुछ व्यक्तिकत कारियों के साथ साथ पारिवारिक सदस्यों के साथ अपना दाईत्व आपको निभाना होगा निवे शम्बंदी मामलों में ज़्यादा पैसा न लगाएं क्योंकि इस समय नुक्सान के आसार बने हुए हैं उपाई के रूप में गाई को हरी घांस या हरी सबजी खिलाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की दिन की शुरवात बहुत ही सुखद रहेगी आपके सभी सोचे समझे काम शांती पूर्ण तरीके से निपड़ जाएंगे तथा आपका विनम्र स्वभाव लोगों में तारीफ का कारण बनेगा अध्यत्मिक क्षित्र के प्रतियापका रुजान और अधिक बढ़ेगा परन्तु कभी कभी लापरवाही के वज़े से आप बैठे बिठाएं किसी मुसीबत में पढ़ सकते हैं आप पर कोई बदनामी का आरोप भी लग सकता है इसलिए इस समय बहुती समझदारी से काम लेने की आउशकता है घर के वरिष्ट व्यक्तियों की सलहा पर आपको अमल करना चाहिए आज अपनी उर्जा सकारत्मक कारियों में लगाएं धनलाब होगा रुका हुआ पैसा भी आपको प्राप्त होगा और उपाय के रूप में गरिब व्यक्ति को चने की डाल का दान करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका बादामी होगा अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासेगी बच्चों के भविश्य को लेकर कुछ योजनाएं बनेगी तथा निवेज संबंदी कारियों में आपकी दिल चस्पी रहेगी दिल की बजाए दिमाग से काम करें हिम्मत और साहस के बल पर असंभाव कारी भी आसानी से संभाव हो जाएंगे भाउकता में आकर कोई भी गलत निरनाय न करें किसी नजदी की रिस्तिदार से मामूली बात पर वैचारिक मदभेद हो सकते हैं इसके कारण संबंदों में खटास उत्पन हो सकती है कोई भी बाहरी व्यक्ति आपकी भाउनाओं का गलत फाइदा उठा सकता है इस समय अत्याधिक सचेत रहने की आपके लिए आउशक्ता होगी और उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि एक इलाइची आप खाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई सावित होगा आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा अब हम बात करते हैं धनुराशी की आर्थी की सिती बहतर रहेगी रुका हुआ या उधार दिया पैसा वापस मिलने से राहत मिलेगी तथा अपनी व्यभार कुशलता द्वारा किसी भी प्रकार का काम निकालने में आप सक्षम रहेंगे किसी नजदी की व्यक्ती के घर जाने का अमंतरन आपको प्राप्त होगा पैसा आने के साथ साथ कुछ खर्चे भी तैयार होगे कभी कभी मन में निराशावा नाकरात्मक विचार उत्पन हो सकते हैं ऐसे विचारों से आपको दूरी बना करके रखना चाहिए उपाई के रूप में लाल कुंकुम का तिलक लगाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका ओरेंज होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की आप अपनी योजना किसी भी प्रकार से जो है किसी के सामने प्रगट न करे गुप्त उसको रखना चाहिए योजना को क्रियानवित करने से पहले एक बार पुना उस पर सोच विचार अवश्य कर ले तथा आपको कहीं से कोई सुखत समाचार प्राप्त होगा जिससे घर परि भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका नीला होगा अब हम बात करते हैं कुम्ब राशी की आज हास परिहास्त था मनोरंजन संबंधी कारियों में आपका समय वर्तीत होने से स्वयम को हलका फुलका और उर्जावान महसूस करेंगे घर की जर्वत संबंधी क आपका विशेस योगदान रहेगा बच्चों के साथ उनके क्रिया कलापों में रूची जाहिर करना उनके आत्मिश्वास को और अधिक बढ़ाएगा घर की किसी महत्वपूर्ण वस्तु के न मिलने से कुछ चिंता हो सकती है और उपाई के रूप में देवी जी के मंदिर में लाल फूल चड़ाना आपके लिए शुपल दाई साबित होगा आपका भगिशाली अंक एक होगा भगिशाली रंग आपका हारा होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की आज आपको अपनी छुपी हुई प्रतिभा वक्षमता को निखारने का उसर प्राप्त होगा समा भगिशाली अंक तीन होगा भगिशाली रंग आपका लाल होगा तो मित्रो यह बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाय तथा भगिशाली अंक और भगिशाली रंग हमने आपको बताए हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक प्रवाद